इंटरनेट के गलियारों में इस कथत बाल संथ की खूब चाचा है सूशल मीडिया पर ये खूब वाइरल है जगत गुरू राम भद्राचार ने इनको फटकार लगाई तो हंगामा मच गया रोजाना ऐसे ऐसे खुलासे हो रहे हैं कि कथत छोटे संत घिरते नज़रा रहे हैं लेकिन इन से जुड़ी खबर को दिखाने में हमें भी डर लग रहा है जी हाँ अभिनव अरोडा के मामले में लोगों ने खबर दिखाई तो इनके पिता सीधे कोट पहुँच गया मुकदमा दर्ज करने लगे लेकिन सवाल है कि आखर अभिनव के पिता चाहते क्या है क्या खबर दिखाना कोई गुना है यही नहीं आप तो सवाल ये भी है कि क्या अभिनव अरोडा के पिता जगत गुरु राम भद्राचार को भी कोट का नोटस थमाएंगे क्या अरे भाई जाहिर है जगत दुरु राम भद्राचारी है जिन्होंने उनके बेटे को मुर्ख कहा है जहां इस खबर को दिखाने वालों पर इनके पिता कानूनी दाओ खेल रहे हैं कई ऐसा ना हो कि अब ये कानूनी दाओ स्वामी राम भद्राचार के खिलाफ चलते बहराल इन पर आरोब है कि अपने बेटे यानि अभिनव अरोडा को धर्म की आड में बाजार में उतार रहे हैं पैसे कमाने के लिए हलाकि इस पर हम कोई पुस्टी नहीं करते हैं ये सब कॉमेंट मेरे खा रहा है वहराल हमारा काम आप तक खबर पहुंचाना है ऐसे में अब अभिनवारोडा की कॉंट्रोवर्सी में नया मोड आ गया है आएए आपको पूरी खबर बता है लेकिन उस्ते पहले आप सभी दर्शकों का सवागत HCN न्यूज में मैं हूँ आपके साथ रंजना उपाध्याइग कंट्रीन क्रेटर और कथत बाल संथ अभिनावारोडा को मंच पर स्वामी रामभद्राचार ने खुलम खुला डाट दिया तुरंत उसे मंच से उतरने का निर्देश दे दिया तर क्या सोशल मीडिया पर जैसे कॉमेंट्स की बाढ़ आ गई इस वीडियो में उन्हें मंच पर स्वामी रामभद्राचार से डाट पढ़ते भी देखा गया इस वीडियो में स्वामी जी अमिरभ को मंच से उतरने का निर्देश देते नसर आए आप पहले नीचे जाओ ये भी कहते नजर आए इसे वाद सोशल मीडिया पर अभिनाप क कई और वीडियो सामने आ गए राजा राम चंद्र भगवान की आप पर नीचे जाओ इनको करूं इस ने मर्यादा है मरी एक वीडियो में वह यह भी कहते दिख रहे हैं कि वो चिकन खाते हैं इसके बाद उन्हें चोल किया जाने लगा कि बला कृष्ण भक्ति का दावा कर बहरान ये बहस अभी थमी भी नहीं थी कि स्वामी राम भद्राचार ने वारल वीडियो पर हैरान करने वाला रियाक्शन दिया यहां उन्होंने कहा वह मुर्ख लड़का है उसको शिष्टा चार का ज्यान नहीं वह तो कहता है कि श्रीकृष्ण उसके साथ पढ़ते हैं अब भला बताईए श्रीकृष्ण उसके साथ पढ़ेंगे इतना मुर्ख लड़का है वो कहता कि कृष्ण उसके साथ पढ़ता उसके बाद दूसरी तरफ इसी वारल वीडियो पर अभिनव अरोड़का भी रियक्शन आया उसने सफाई देते हुए कहा राम भद्राचार जी ने मुझे डाटा था और उसके बाद उन्होंने अपने रूम में बुला कर भी मुझे आशिर्वात दिया उस समय मुझे मझे मंच की गरिमा नहीं पता थी कि शान्त रहना होताा था मैंने राम जी का जैकारा लगा दिया था इससे मंच की गरिमा भंग उगे उसके संथ के घरवाले आज मतुरा कोट पहुंचे और साथ यूट्यूबरों के खिलाफ मुकदमा दर्ज करने की मांग करती नहीं आविना वारोड़ा ने कहा मैं कोट आया हूं मैं कोट नहीं आना चाहता था लेकिन नयाय पाने के लिए मुझे आना पड़ा यूट्यूवर्स ने इतना आतंक मचाया और जान से मारने की धमकी दी तो मुझे कोट आना पड़ा यहां उन्होंने कहा लोग मेरे लिए गंदी बाते कह रहे हैं उनको कोई कुछ नहीं कह रहा है कौन अपने पिता जी माता जी से नहीं सीखता लेकिन मैं सपस्ट कर दूँ कि मैं पॉड़कास् क्या पता स्वामी रामभद्राचार पर नमुकात्मा करते कहीं कोट ना पहुंच जाए जो खबर थी हमने आपको बता दी अब आप कॉमेंट कर अपनी राय जरूर दे प्लाल के लिए तना ही देखते हैं से न्यूस धन्यवाद कुछ नमर्मेजी नीखाती देकर मेरो रेजिकन बनाची आप पर नीची जाओ इनको करू नीचे ने पर नीको